हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो CAIIB exam के रजिस्ट्रेशन बिगिन हो चुके हैं and you should be really aware कि किस तरीके से आपको रजिस्टर करना है, कैसे फॉर्म फिल करना है, उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में बताने वाला हूँ। एंड uh, इस फॉर्म को फटाफट से आप कैसे भर सकते हैं, क्योंकि कई सारे ऐसे डिटेल्स होती हैं जब हम फॉर्म खोलते हैं उसके बाद ही हमें पता चलता है, और जल्दी भरना हमारे लिए अच्छा भी है because आपको जिस भी सेंटर पे जो भी टाइम में आपको जो है एग्ज़ाम देना है, you will be able to gain that. ठीक है, सीट्स क्योंकि लिमिटेड रहते हैं, अवेलेबिलिटी कम है, तो आप uh, इस चीज़ को जो है जल्दी से जल्दी फॉर्म फिल कर दीजिएगा। तो कैसे फिल करना है that we will learn in this particular session, और यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप हम इस प्रोसेस को देखेंगे, राइट। एंड यहाँ पर सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि रजिस्ट्रेशन के जो डेट्स क्या है और उसमें फ़ीस आपका कितना कितना जो लग रहा है। फ़ीस के आपको इन्फॉर्मेशन तो है बेस्ड अपॉन फर्स्ट अटेम्प्ट या आगे, बट अगर आप लेट करते हैं तो आपका फ़ीस जो इंक्रीज हो सकता है। लाइक थर्ड से नाइन्थ जो सितंबर है इसके बीच में नॉर्मल एग्जामिनेशन फ़ीस आप देकर भी इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। एंड अगर आप टेंथ से सिक्सटीन्थ के बीच में तो हफ्ता जो है आगे बढ़ा देते हैं तो you you will have to pay hundred rupees extra. Seventeen से ट्वेंटी थ्री के बीच में तो टू हंड्रेड एक्स्ट्रा, तो ट्वेंटी थ्री से ज़्यादा टाइम हो जाता है, ट्वेंटी थ्री सितंबर से ज़्यादा, तो obviously you will not be able to fill this particular form. तो जल्दी से जल्दी आपको ये फॉर्म भर देना चाहिए if you are seriously preparing and you have इस एग्ज़ाम के लिए जो है आप अच्छे से देना चाहते हैं। तो नॉर्मल फीस अगर हम देखें फर्स्ट अटेम्प्ट का फाइव थाउजेंड है, बाकी अटेम्प्ट में थर्टीन हंड्रेड है। सो बेस्ड अपॉन this आपका जो है फीस रहेगा कि कौन सा अटेम्प्ट है आपका, based upon that your fees will be there. अब ये एग्जाम्स कब कब हैं, और ये actually twenty third September, like we have two months of time, तो थोड़ा बहुत पहले से कुछ चीज़ें अगर किसी ने पढ़ रखी हैं तो they can give this particular exam seriously and properly. तो ट्वेंटी फोर्थ नवंबर से आपका जो है फर्स्ट पेपर स्टार्ट हो रहा है, ए बी एम का फर्स्ट पेपर उस दिन है। फर्स्ट दिसंबर को बी एफ एम है, बैंक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। एट्थ दिसंबर को advance business and financial management A B F M. Fourteen दिसंबर को banking regulation and business laws. ठीक है, पंद्रह दिसंबर को आपका जो इलेक्टिव है, जो भी आपने चूज करा है उसका पेपर होगा। तो इस तरीके से कंटिन्यूसली आपके जो है एग्जाम्स हो रहे हैं and if you are preparing well you should definitely fill this form as soon as possible. So first step रहेगा आपको गूगल में जाकर IIBF की जो वेबसाइट है उसमें uh, जाना होगा। आप गूगल में जाके IIBF type करेंगे, IIBF CAB CAIIB registration ऐसे टाइप करेंगे तो डायरेक्टली आ जाएगा, वरना तो IIBF type करेंगे तो ये जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है ये आ जाएगा। ठीक है, ये विंडो खुल जाएगा।
अब इसमें you will have to go here because already आपने JAIIB exam दे रखा है, यहाँ पर जा सकते हैं, ठीक है, लॉगिन या फिर आप ये अप्लाई नाउ इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो जनरल अप्लाई नाउ पे क्लिक करके कैसे हमें आगे बढ़ना है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो अप्लाई नाउ जैसे ही आप क्लिक करेंगे you will see कि डिफरेंट मेन्यू यहाँ पर आ जाएगा। मेंबरशिप आप पहले ले चुके होंगे if you are working in the public sector bank, आपने JAIIB exam दे रखा है तो obviously not required. Exams members इसमें आपको जाना है because obviously JAIIB cleared लोग जो बैंक में काम कर रहे हैं they can only give CAIIB, तो others can not give, DBF के थ्रू आप नहीं दे सकते। तो एग्जाम्स मेंबर्स इसमें आपको जाना है एंड uh, यहाँ पर exams non members, apply for scribe कई सारे डिटेल्स आ रहे होंगे। तो एग्जाम्स मेंबर्स इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको जो है लॉगिन करने के लिए पूछेगा, राइट, uh, या फिर ये वाला स्क्रीन आ जाएगी एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं CAIIB CAIIB ये uh, जो है आपको दिख जाएगा। As soon as you click on that link आपको लॉगिन करने के लिए पूछेगा। तो ये जो लॉगिन है यहाँ पर आपको मेंबरशिप आईडी देनी है एंड यहाँ जो भी कैरेक्टर्स है उनको फिल करना है एंड आगे जाके आपसे जो है पासवर्ड वगैरह पूछेंगे। तो ये जो है बेसिक आपको इस तरीके से करके आपके प्रोफाइल में घुसना है, राइट। वो प्रोफाइल में जाते ही you will find these options कि अवेल जो भी क्रेडिट्स आपके हैं उससे रिलेटेड ये आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। दो टैब्स दिखेंगे आपको। पहला तो टैब है कि forgo credits and register de novo. तो इससे पहले as you know ABM and BFM खाली दो पेपर होते थे, बट अभी जो है चार पेपर्स एंड इलेक्टिव सब कुछ हो गया है। तो अगर लेट से आपका ABM BFM जो कि एक हैवी सब्जेक्ट है, ये दोनों पहले आ, आपके क्लियर्ड है तो ऑब्वियसली उस समय आप पास कर गए होंगे। लेट से ओनली ABM cleared है और आप जो है पैटर्न चेंज होने के बाद एग्जाम अभी दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये जो टाइम पीरियड है थ्री इयर्स के अंदर होना चाहिए या फिर आ, आपका जो है फाइव अटेम्प्ट्स के अंदर होना चाहिए। तो अगर ये है then you should just see कि अगर आपको ABM के जो क्रेडिट्स है उनको कैरी फॉरवर्ड करना है या नहीं। अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है तो ABM में अगर आपके 50 से ऊपर आए हैं तभी आप ये क्वालिफाई किए हो। और इस आगे जो भी आप एग्जाम्स दे रहे हैं तो बाकी एग्जाम्स आपको देने हैं BFM, ABFM, BRBL and elective, है ना। इन चारों में ही आपको 50 से ऊपर मार्क्स लेकर आने हैं। Only then you will be able to qualify. So the decision is yours. अगर आप यहाँ जो ABM है इस के क्रेडिट्स को कैरी फॉरवर्ड, एक ही सब्जेक्ट अगर आपने निकाल रखा है तो उसके क्रेडिट्स को कैरी फॉरवर्ड नहीं करना चाहते तो you can just go forgo credits, credits को छोड़ो, रजिस्टर डी नोवो। इससे क्या होगा, सारे जो कंपोनेंट्स है in single attempt if you are attempting and 45 से ऊपर भी आ रहा है एंड एग्रीगेट में 50% बन रहा है तो you will clear.
ठीक है, लेट से कोई सब्जेक्ट में ज़्यादा कुछ में कम, ऐसे करके एग्रीगेट में 50% से ज़्यादा आ रहा है तो you will clear. Otherwise आपको सभी में 50 मार्क्स एटलीस्ट लाने होंगे। तो ये चीज़ अगर आप बी एफ एम क्वालिफाई करके ए बी एम रह रहा है तो आप जो है अवेल क्रेडिट्स वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। ए बी एम रह रहा है क्योंकि ए बी एम थोड़ा सा सिंपल है, थोड़ा सा ईजी इन कंपैरिजन, तो उसको आप क्लियर कर लोगे तो ये आपको फोर गो क्रेडिट्स करके ये कर सकते हैं, right. It is totally up to you. ये वाला ऑप्शन चूज करने से क्या होगा, ये ऑप्शन चूज करने से क्या होगा, दोनों मैंने आपको बता दिया। फोर गो क्रेडिट्स करने पे पहले का कुछ भी याद नहीं होगा, पहले का जो भी आपने अटेम्प्ट किया वो सब कंसिडर नहीं किया जाएगा। फ्रेशली आपको 3 इयर्स का टाइम, 5 अटेम्प्ट्स का टाइम, सब कुछ मिल जाएगा एंड 45, 45 लाख के भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ऐसा मिल जाएगा। अगर आप अवेल क्रेडिट्स करते हैं तो जो भी टाइम अवेलेबल है, तो ऑब्वियसली एक साल दो साल तो हो ही गया होगा इससे पहले, तो वो उतना ही टाइम, बाकी का टाइम ही आपको मिलेगा so as to clear this particular exam. ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान में रखते हुए you have to select this option. Now, uh, ये करने के बाद इसका जो भी ऑप्शन है आप चूज करने के बाद बीच में कुछ पॉपअप्स आते रहेंगे, उनको पढ़ के आपको जो है येस नो जो भी आपको सही लग रहा है you have to go for it. Now basic details आपको, uh, देने हैं। JAIIB में जैसा फॉर्म आता है ऑलमोस्ट सिमिलर फॉर्म यहाँ पर भी आएगा। ठीक है, फर्स्ट नेम, अ, और मिडिल नेम ये सब तो ऑब्वियसली ये चीज़ें आप दे चुके होंगे तो अपीयर होगा वहाँ पर। ठीक है, रजिस्टर्ड, ऑलरेडी रजिस्टर्ड लोगों का ये अपीयर्ड होगा। ईमेल आईडी भी you must have given already, so वो वहाँ पर दिख जाएगा। तो you just have to confirm कि वो सही है या नहीं। फोटो और, अ, जो सिग्नेचर के स्पेसिमेंट्स हैं वो भी वहाँ पर पहले से अपलोडेड होंगे। Let's say आपको आईडी कार्ड अपडेट करना है तो ऑप्शंस में से देख लीजिए क्या क्या आईडी कार्ड है। ड्राइविंग लाइसेंस, आईडी, अ, फोटो, सिग्नेचर का, अ, जो है एम्प्लॉयर के द्वारा इशू किया हुआ ID card, PAN card, passport, इनमें से कोई आप चूज कर सकते हैं एंड उसका आप अपडेट कर सकते हैं। Even that applies for the photo and signature. इनके आपको यहाँ पर साइजेस एंड पिक्सल्स कितने कितने होने चाहिए वो सब दिया हुआ है। So you should keep this in mind and do this. ID proof आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड भी करना होगा। So in this way you will be uploading all of these things. आपने पहले रजिस्टर कर रखा है, अपडेट नहीं करना है तो डेफिनेटली ये सब करने की फिर से ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका प्रोफाइल बना हुआ है। Now what you have to do now is this, ठीक है, मीडियम ऑफ एग्जाम क्या है ये आपको चूज करना है। सेंटर नेम जो भी है उसके बेसिस पर आपको यहाँ पर वेन्यू, डेट एंड टाइम, ठीक है, कौन से डेट पे, ऑब्वियसली डेट तो एग्जाम का एक ही है, वेन्यू आपको चूज करने को मिलेगा एंड टाइम स्लॉट चूज करने को मिलेगा। If you do this just like JAIIB, यहाँ पे सीट्स की अवेलेबिलिटी दिख जाएगी कि सीट अवेलेबल है या नहीं। अगर नहीं है तो ऑब्वियसली आपका वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, है तो it will be accepted, right. जो भी वेन्यू है, टाइम है, you can, uh, give this exam at different venues in the same city obviously, and, uh, इस एग्जाम इसको इस तरीके से आप फिल कर सकते हैं। ई लर्निंग का यहाँ पर पूछेगा, आपको चाहिए तो येस, नहीं चाहिए तो नो। अगर आप येस, अ, पे, अ, दबाते हैं तो ऑब्वियसली थोड़ा एक्स्ट्रा कॉस्ट आपका लगेगा apart from what is the fees that has been shown. ठीक है, तो ऐसे आपको जल्दी से जल्दी इस, इसके लिए आपको जल्दी से जल्दी चूज, अ, ये जो फॉर्म है फिल कर देना चाहिए। सीट्स की अवेलेबिलिटी जो है वो कम हो जाती है as you move near the exam date. And finally payment करके you can complete this process. ठीक है, जो भी फीस है वो आप पे कर देंगे एंड uh, आपका जो फॉर्म है फिल हो जाएगा। उसको आप प्रिंट आउट निकाल लो एंड एग्जाम के टाइम पे you can take that along with the ID proof original. ठीक है, तो this is how you have to fill this particular form. And let me remind you, अगर आप CAIIB exam के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो EduTap has come up with the master course, जहां पर आपको चारों कंपोनेंट से related recorded videos, chapter wise quiz, full length mock test, short notes as well as exam से पहले आपको uh, जो है यहाँ पर लाइव क्लासेस के थ्रू इंपॉर्टेंट सारे टॉपिक्स को पढ़ाया जा रहा है। Okay, so you should definitely avail it as soon as possible because CAIIB 75 code presently इसमें लग रहा है एंड 75% का डिस्काउंट आपको प्रेजेंटली मिल रहा है। Link is given in the description, so hurry up. And if you have any other queries, you can always let us know 8146207241 पे या hello@edutap.co.in पर भी आप हमें बता सकते हैं। I hope you are liking the videos. If you have any other queries, you can ask in the comment section. Thank you, all the best.